गुड़ मॉनिंग टू अल उफ यू एंड वेलकम टू यूर चैनल जीकेफेक्स करेंट में गाइज आज डेट है 16 दिसंबर और जानेंग आज 16 दिसंबर से दाहिंदू की वोकेबर विच इंपोर्टन फॉर आल कॉंपरेटिव एक्जामिलेशन दोस्तों जैसे कि आप सभी स्पीकिंग सीखते हैं तो वहाँ पर भी आपको वर्ड मेनिंग की ज़रूरत पढ़ती है और इसका पीडियेफ का लिंग है वो डेली की तरह आज भी आपको जो है डिस्क्रिशन बॉक्स में मिल गया है महां से जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं और जो नई स्टूडेंस चैनल को सब्सक्राइब शेयर करना ना भूलें चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले आज की हमारी फर्स्ट वोकेब से फ़स्ट वन इज फ्लैसीड क्या है फ्लैसीड फर्स्ट वन फ्लैसीड पार्ट सबस्पीचिस का एड्जेक्टिव है और इसका जो मीनिंग क्या है इसका मीनिंग है not stiff in structure structure का मतलब होता है सन्रच्णास सन्रच्णा में कठोरता नहीं या फिर सन्रच्णा जोथ कठोर नहीं हिंदी मिनिंग जान लेते हैं जो हमारा फ्लैसीड वे उसका मतलब होता नरम्या फिर flexibility या है एक्छीलापन एक्जामपल देखते हैं पेरलाइज मसल्स लोस्ट टॉन एंड बिक्केम फ्लेसिग कहने का मतलब यह है कि जो लगवा लग जाता किसी भी व्यक्ति को इश्वर ना करें लगें कि ढुबारी मसल्स होते मास पेशिए वह अपन jetzt को टान को कि टौन को छोग यह किरते हैं कि जिससे वह क्या बन जाते हैं वह बिल्कुल नरम बन जाते मतलब क pursue इसवाली स्लाइड पर कोई बंडाऑ नहीं होना है मतलब किस वोके पर जो मैं आपको करा रहा हूं सो आज जो क्लास है वो हमारी एंटोनीम के ओपर सो एंटोनीम देखिए फर्स्ट वन है रिजीड कठोर इस्टिफ कठोर इन फ्लेक्सिबल जिसमें नरम या फिर जिसमें लच लचिला पन कह सकते हैं सबसे बढ़िया बात तो यह क्य मतलब होता अला चीला पन नेश्ट देखते हैं अफ्लिक्ट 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 पार्ट सबस्पिजिस का वर्भ है और मिनी है पीड़ा देना दुख देना अकसर आपने देखा हुगा कि जो अमीरों के द्वारा जो गरीबों को पीडित के जाता है य जीवन से मार खा जाते हैं ऐसे लोग जो क्या करते हैं शिकायत करते हैं ठीक है तो अफलिक्ट और इसका जो मीनिंग है वह है आफ अप प्रॉब्लम और इल्नेस कोस पैन और सफ्रिंग टू अफेक्ट और ट्रॉबल मतलब कि कोई बिमारी या फिर परिशानी परिशानी का जो मतलब कि जो पीडित है उसका दड़ उसके कारण दड़ जो कि उसको क्या अफेक्ट परभाव और परिशानी में परिशानी है समझे देखिए अगर मान लिजे कोई व्यक्ति किसी बिमारी या परिशानी से पीडित ह उसका कारण क्या हो उससे वो पीडित हुआ तो उसी का परभाव और इफेक्ट पढ़ रहा है ठीक है एक्जामपल है हिंदी में इसका मैंने आपको बता दिया है पेड़ा देना एक्जामपल फैमीन एंड वर इस्टिल अफ्लिक्ट मैंनकाइड न्यू वर्ड फैमीन हिंदी में तो पता ही होगा अकाल इसको आज लिखिए फैमीन का मतलब हो था अकाल और यूद अभी भी मानव जाती को प्रभावित करता है कि डेफिनेटली करता है अगर देखिए यूद होगा तो अकाल पड़ेगा ठीक है जैसे कि आप एक्जामपल ले सकते हैं नाइन्टी फॉर्टी फाइफ ठीक है तो यह दो समय हैसे थे जिसमें की फर्स्ट वर्ल वर और सेकिंड वर्ल वर होता है जिसमें भारी मात्रा में नुक्सान और अकाल पड़ेते देशों में नेक्स्ट इसका जो एंट्रॉम से वह है यहां पर हमने पीडा दे दी और इसका को सहहता होता है क्या मतलब होता है एड मतलब भी सहायता होता है की दिए रहा है सो ध्यान रखना इस बात को next है डायने और भर्ल्ба पार्भ सब अब्लड नहांट है और मीनिग है गतिकलता क्या है मिनिगतिकलता क्या होता ni एक्जाम्पल है सच चेंज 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 आर इंडिकेटर्स आफ इकनॉमिक डाइनमिज एसा परिवर्तन जो आर्थी गतिशीलता का संकेता के तो यह हुआ मतलब की डाइनमिजम का एक्जाम्पल जिसको दोस्तों आपने याद रखना और साथ ही कोशिश यह करना है कि मैं एक एक्जाम्पल बनाओं इस वी केंडू इट सो वाई आइक कांट डू मैं क्यों नहीं कर सकता अगर वे कर सकता तो यह चैंटेंज साहब अपने आप से पुछी कि आई टो इट टीक है मैं हमेशा कर सकता हूं चाहे कुछ भी हो लेकिन मुझे करना पढ़ागा देखिए जो कहते हैं ना कि डांट मेक एक्सक्यूज मेक रिजल्ट एक्सक्यूज ना बनाईए केवल और केवल आपका काम है रिजल्ट बनाना रिजल्ट दिखाना कि हां मैं कर सकता हूं मेरे अंदर इस चीज़ की अबिलिटी है मैं काबिल हूं इस काम के लिए जो की मैं कर सकता ठीक है अपने पर हमेशा धिर्णता से विश्वास रखिए क्योंकि एक व्यक्ति देखिए आज कल कि एक और बात बताता हूं कि एक हाली की जो न्यूज आई यह वो यह देखिए बताता हूं कि जो एलॉन मस्क है टेसला के और टेलिग्राम मतलब की टुटर के जो ऑनर है टे हम भी हुमेन है लेकिन मायंट का सब खेले मैंन और मायंट का सब खेले इसलिए कहते हैं कि महनत करिए व्य भी दिमाग से ठीक है बिल्कुल भड़ा तरीके से महनत कीजिए औरily इस चीज का ध्यान रखने है कि किस डारेक्शन में महनत करनी है गौइड लाइन बड़े से हो मैंने बढ़ाया कि अभी डाइनमीज मतलब की गतिशीलता इसमें कार्य हो रहा है यहां पर अगर अभी तक आपने चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया बच्चों तो सबसे पहले चैनल को सबस्क्राइब कर दीजिए साथ ही जो इसको शेर कर दीजिए आपको पता है कि एक दिन में आपको करेंट अफेर और वोके मिलती है और जो फ्राइडे साटर को भी किलास इंपोर्टन मिलती है जो आपने देखना सभी जरूरी ह शेर करिए नेश्ट यह है इंटरस्टिस इंटरस्टिस पार्स फिच इसका नाउन है और मिनिंग क्या है इसका अंतराल इसको हम कह सकते हैं कि गैप एक हस्त एक छेतर में हस्त शेप इस पेशलिया वेरी स्मॉल वन जो कि एक बहुत चोटा है एग्जामपल दाinging इंटरस्टिस बेट्वीन दा ब्रिकस लेट इं कोल जो मतलब की ईंटों के बीच जो एंतराल इंटराल है कोहां सब्सकु इसमों मैंने बिल्कुर्फ मतलब कि धियnaj को एक वरड़ को सॉफ़ कर दिया कि इससे तर्रिके को मीनिंग या रखना चाहा है को जो न्यू वड़ा उसको जुरूर याद अखना डेली ही न्यू बहुत ज़्यादे वड़ाते हैं सो यहां पर वड़ था गेप वाला मतलब इंटरस्टीज अब यह पारा तो अगले में क्या होगा गेप नहीं आगा इसे दिन रात आज कल भाई बैं यह इनके सिनन्स अंटर पार्ट सबस्पेजिस का नाउन है और मीनिंग इस शिष्टा चार क्या मिनिंग शिष्टा चार बिहेवियर इन कीपिंग विद गुड़ टेस्ट एंड प्रोप्राइडी क्या है अच्छे स्वाद को ओचित्ति ए अच्छे स्वाद का ओचित्ति ए ठीक है तो एक्जामप आई वोस्ट ट्रीड़ विडेकोरम एंड रिस्पेक्ट ट्रो आउट इंवेस्टिकेशन जाज के दुरान मेरे साथ जो है शालिंता और जो है सम्मान का विवार किया गया नेक्स्टे रॉंग मतलब की गलत इंपॉलाइट नेस केते ना कि पुलाइट बनी है पुलाइट दिखाने माला की लिए रहे तो उम्मीद करता हूं कि क्लास इंफॉमेटिव लगयों आफ सभी ने इसको पूरा वोच किया होगा सबसे पहले तो थैंक्स फॉर वोचिंग फॉर एवरीवन ठीक है और और याद रखना डॉन्ट फगेट इसको लाइक करना कॉमेंट करना ए